नमस्कार मैं आठी बगे स्वागत जिन्दकी नियूज में आप सभी का स्वागत है फरिदवाद के एक गाउं में फिर से तीन चीते दिखाई दिये दिनली फरिदवाद बाइपास रोड पर इस्तित गाउं जाजरू की यह गटना है जहां खेतों के अंदर दो चीते भागत हुए दिखाई दिये यह घटना गाउं के एक सीसी टीवी में कैद हो गई वीती रात को दिखाई दिये चीते पूरे गाउं में द्यासत का माहूल बन गया सूचना मिलते ही वन विवग और इस्थाने पुलिस के टीम मोकें पर पहुंची और दोनों टीमों ने चीते खोज टीवी देखा तो उसमें दो चीते खेतों के अंदर भागते हुए दिखाई दे रहे थे घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंचे वन अधिकारी हंसराज की माने तो उन्हें जाजरु गाउं में रहने वाले विरंदर ने सूचना दी थी कि उनकी गाउं में एंटी कोई प्लांट है उसके पास लेपड होनी की खबर है रात को उन्होंने वीडियो भी भेजी थी रात की बनी वीडियो में देखने से ऐसा परतीत हो रहा था लेकिन हम एक जैक पॉइंट पर गए पर वहां हमने आसपास सारी जगह वेरिफाई करके देखा वहां ऐसा कोई च पूटेज में तीन लेपड दिखाई दे रहे हैं लेकिन वहां एक और थाया माथ रही हैं अब इसकते और है अचान पूटेज धि onisc also tai सर रही है कि नहीं आसकते जानवर कहीं भी आजा सकता है लेकिन अभी एहीं कह पूरी तरह साफ नहीं दिख रहा कि कोई जानवर है लेकिन यह पता नहीं चल रहा कि एगजक लेपड ही यह शूचना मिली थी क्या था और कौन से गाउं का था यह सूचना मिली है कि जाजरू गाउं में जो एंटीपीसी दिवार है उसके पास में कोई लेपड देखे गए ह उसके बारे में WhatsApp दोरह ही मुझे सूचना मिली है और सूचना मिलने के बाद मैं भी मोखे पाया हूँ मोखे पाने पाद यहां पर वन्य जी विभाग के डिपार्टमेंट के आदमी भी आई हुए हैं उनसे भी संपरकवा हैं उनसे रहे बात्चित की है लोग्साही देखे दिया जाएगा इस बारे में गाउं के सरपंच प्रेम से मेरी बात हुई है उनको भी मैंने सुचित किया है और उन्हें कहा है कि भी गाउं में मुनिया दिख रहे हैं और आसपास के लोगों को स्तरक्श गया है ताकि जो है किसी के साथ को अनुह नहीं हो